नमामि सद्गुरुं शांतं सच्चिदानंद विग्रहं पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशम आलंदिवल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः एक बार हार्दिक स्वागत है। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से आप सबके मध्य उपस्थित हूँ। आज मैं उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत पुस्तक क्रमांक दो का सप्तदश पाठ, सत्रह नंबर पाठ, जो कि हिरण्यगर्भ सूक्त है, उसके भाग तीन की चर्चा करेंगे। इस अध्ययन में हम Hirnaygarbh सूक्त के मंत्र संख्या छः से दस तक का अध्ययन करेंगे। मंत्र संख्या छह Hirnaygarbh सूक्त का इस प्रकार है। हरि ओम यं क्रन्दसी अवसातस्तभाने अभ्यैक्षेथां मनसा रेजमाने यत्राधिसूर उदिते विभाति कस्मै देवाय हविषा विधेम। यह मूल मंत्र का पाठ है। इसका पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। यम क्रंदसी इति अवसा तस्तभाने इति अभि ऐक्षेतां मनसा रेजमाने यत्र अधि सूरः उत इतः विभाति कस्मै देवाय हविषा विधेम। इस पदपाठ का अध्ययन आपने किया। अब आपके पाठ में इसका सरलार्थ इस प्रकार दिया गया है। प्राणिनां रक्षणार्थं स्थिरीकृतं तथा मनसि कंपमाने सति जुलोकः पृथिवीलोकश्च यं पश्यति, यं च आधारीकृत्य सूर्यः उदितो भूत्वा विभाति, तं प्रजापतिं विहाय कं हविषा पूजयेम, अर्थात तं प्रजापतिमेव हविषा पूजयेम। मंत्र में कहा गया कि जिनके द्वारा द्यु और पृथ्वी शब्दायमान होकर स्तंभित और उल्लसित हुए हैं, अग्नेर दीप्तिशील द्यौ एवं पृथ्वी ने जिन्हें महिमा मंडित समझा है तथा जिनके आश्रय से सूर्य उदित होकर प्रकाश करते हैं, प्रकाशवान होते हैं, जीवलोक को प्रकाशित करते हैं, ऐसे प्रजापति देव के अतिरिक्त हम किस देव की आराधना करें? अर्थात हम सभी उस परब्रह्म प्रजापति देव के लिए ही हविः प्रदान रूपी कर्म के द्वारा यज्ञ याग आदि में उनकी आराधना, उनकी उपासना करें।
अग्रिम मंत्र इस प्रकार है। आपो हयद्बृहतीर्विश्वमायन् गर्भं दधाना जनयन्तीरग्निं ततो देवानां समवर्तता सुरेकः कस्मै देवाय हविषा विधेम। यह मूल मंत्र संहिता का पाठ है। इसका पदपाठ ऐसा है। आपः ह यत बृहतीः विश्वम आयन गर्भं दधानाः जनयन्तीः अग्निं ततः देवानां सम अवर्तत असुः एकः कस्मै देवाय हविषा विधेम। यह पदपाठ हुआ। इसका सरलार्थ इस प्रकार कहा जा सकता है। बृहद जलसमूहं यदा समग्रं विश्वं परिव्याप्य आसीत् तदा देवाः गर्भरूपेण प्रजापतिं धृतवन्तः, अग्निना उपलक्षितं समग्रं भुवनं च संपादितवन्तः। तस्मात् देवानां प्राणभूतः प्रजापतिः आविर्बभूव। तं विहाय कं हविषा पूजयेम, अर्थात प्रजापतिम् एव हविषा वयं पूजयेम। मंत्र में कहा गया है कि जब संपूर्ण विश्व प्रभूत जल समूह द्वारा आच्छादित था, अर्थात सृष्टि के प्राक संपूर्ण यह जगत जलमय था, तब जल आदि देवताओं ने प्रजापति को गर्भस्थ कर अग्नि, आकाश आदि सबको उत्पन्न किया। तब देवों के प्राणस्वरूप प्रजापति उत्पन्न हुए। ऐसे प्रजापति को हम सब यज्ञ यागादि कर्मों में हविः प्रदान करके उनकी पूजा करें, उनकी स्तुति करें, उनकी उपासना करें। अग्रिम मंत्र इस प्रकार है। यश्चिदापो महिना पर्यपश्यद्दक्षन्दधाना जनयन्तीर्यज्ञं यो देवेष्वधि देव एक आसीत् कस्मै देवाय हविषा विधेम। इस मंत्र का पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। यह चित आपः महिना परि अपश्यत दक्षं दधानाः जनयन्तीः यज्ञं यः देवेषु अधि देवः एकः आसीत् कस्मै देवाय हविषा विधेम। इसका सरलार्थ इस प्रकार ग्रंथ में प्रतिपादित किया गया है। सृष्टि शक्तिधारकः सृष्ट्युत्पत्ति रूप यज्ञोत्पादकः जलसमूहं स्वमहिम्ना यः पश्यति, यः देवानाम् अद्वितीयः स्वामी तं विहाय कम अथवा प्रजापतिं हविषा पूजयेम।
मंत्र में कहा गया कि सृष्टि स्वरूपी शक्ति को धारण करने वाले तथा सृष्टि उत्पत्ति रूप यज्ञ के उत्पादक जल समूह को अपनी महिमा से जो देखता है और जो सभी देवताओं का एकमात्र स्वामी है, ऐसे प्रजापति देव के लिए हम सभी हवि के द्वारा उनकी पूजा करें। हमारी हवि उन प्रजापति देव तक प्राप्त होवे। अग्रिम मंत्र इस प्रकार है। मानो हिंसी जनिता यः पृथिव्या, यो वा दिवं सत्यधर्मा जजाना, यश्चापश्चन्द्रा बृहतीर्जजान कस्मै देवाय हविषा विधेम। इस मंत्र का पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। मा नः हिंसीत जनिता यः पृथिव्याः यः वा दिवं सत्यधर्मा जजाना यः वः अपः चेन्द्राः बृहतीः जजान कस्मै देवाय हविषा विधेम। इसका सरलार्थ इस प्रकार प्रतिपादित किया जाता है। यह पृथिव्याः सृष्टा, यह जगतः धारकः, यः सर्वं लोकं सृष्टवान्, यः बृहतीं दीप्यमानां जलराशिं च सृष्टवान्, सः यथा अस्मान् न पीडयेत्, वयं प्रजापतिं हविषा पूजयेम। इस मंत्र में कहा गया है, जो पृथ्वी के आदि सृष्टा हैं, जो संपूर्ण जगत के धारक हैं, जिन्होंने संपूर्ण लोकों की सृष्टि की एवं जिन्होंने महती प्रकाशिका जलराशि की सृष्टि की, वे प्रजापति देव हमारी हिंसा न करें। हम सब उनके लिए ऐसे प्रजापति परब्रह्म परमेश्वर Hirnaygarbh स्वरूप के लिए हविः प्रदान करते हैं। इस अग्रिम मंत्र का संहिता पाठ इस प्रकार किया जाता है। प्रजापतेन त्वदेतान्यन्यो विश्वारूपाणि परिता बभूव, यत्कामांस्ते जुहुमस्तन्नो अस्तु वयं स्याम पतयो रयीणाम। इस मंत्र का पाठांतर भी प्राप्त होता है। पाठांतर में एक पद विश्वाजातानि के स्थान पर विश्वारूपाणि होता है। यहाँ ऋग्वेद का Hirnaygarbh सूक्त पाठ किया जा रहा है, इसमें विश्वाजातानि ऐसा पद प्राप्त होता है। पुनर् एक बार मैं इस मंत्र का पाठ करता हूँ। प्रजापतेन त्वदेतान्यन्यो विश्वा जातानि परिता बभूव, यत्कामास्ते जुहुमस्तन्नो अस्तु वयं स्याम पतयो रयीणाम।
इसका पदपाठ इस प्रकार है। प्रजापते न त्वत एतानि अन्यः विश्वा जातानि परिता बभूव यत् कामाः ते जुहुमः तत् नः अस्तु वयं स्याम पतयः रयीणाम। इस मंत्र का सरलार्थ ऐसा है। मंत्रेस्मिन् प्रजापतिं प्रति उच्यते यत् हे प्रजापते, त्वां विहाय अन्यः कोऽपि एतत् समस्तम् उत्पन्नं वस्तु न परिव्याप्नोति। यस्य फलस्य लाभाय त्वामुद्दिश्य वयं जुहुमः, अस्माकं यथा तस्य फलस्य लाभः भवेत्, वयं यथा धनस्य अधिपतिः भवेम। इस मंत्र में कहा गया है, हे प्रजापति, तुम्हारे अतिरिक्त और कोई इस उत्पन्न संसार में व्याप्त नहीं होता। हम जिस फल की कामना से तुम्हारे लिए आहुति प्रदान करते हैं, वह फल हमें यथावत प्राप्त होवे। हम सब विविध धनों के अधिपति बने, आपके आशीष हमें इस प्रकार प्राप्त होवें। ऐसी चर्चा इस मंत्र में की गई है। धन्यवाद।